हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। क्यों amazing होने वाली है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, आपको देखना होगा इस वीडियो को एंड तक। ओके दोस्तों, आपको ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है, अगर स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। ओके दोस्तों, इसको देखिएगा एंड तक और आप काफ़ी कुछ यहाँ से इस वीडियो से सीख पाएंगे। आपको इंस्टाग्राम की कुछ ऐसी बेहतरीन Settings के बारे में आज बताया जाएगा जो शायद आपको पता हो या फिर ना भी पता हो। ओके दोस्तों, तो देखिएगा ज़रूर, हो सकता है कोई सेटिंग आपके काम की ज़रूर हो। ओके दोस्तों, सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम पे आ जाना है। ओके दोस्तों, इंस्टाग्राम पे आने के बाद हमने सेटिंग ऑलरेडी खोल रखी है, लेकिन हम आपको बता देते हैं। आपको सबसे पहले आपकी प्रोफाइल पे आना है। प्रोफाइल पे आने के बाद आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हैमबर्गर मेन्यू पे क्लिक कीजिएगा इस तरीके से, और यहाँ पे नीचे Settings का ऑप्शन है, इस पे आप जा सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों सबसे पहली चीज़ आती है यहाँ पे फॉलो एंड इनवाइट फ्रेंड। आप अपने दोस्तों को फॉलो या इनवाइट कर सकते हैं। आप अगर आउट ऑफ दी इंस्टाग्राम जाना चाहते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम को छोड़ के अगर बाहर किसी को इनवाइट करना चाहते हैं तो वो यहाँ से इनवाइट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एक सेटिंग आती है नोटिफिकेशन। ओके दोस्तों, नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में बहुत जितना एलिबरेट किया जाए उतना ही कम है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप सेटिंग अगर ऑन करते हैं, नोटिफिकेशन ऑन करते हैं, तो ये दो चीज़ पे वेरी करता है, एक आपके मोबाइल की नोटिफिकेशन पे और एक एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन Settings पे। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आप क्या कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं सारी नोटिफिकेशन को। अगर आप इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन से परेशान हो गए हैं, इनको यहाँ पे इस तरीके से आप कर सकते हैं बंद। ओके दोस्तों, पंद्रह मिनट के लिए, एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, चार, आठ और कैसे भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, देन दोस्तों इसके अलावा और भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं, सिर्फ नोटिफिकेशन ही नहीं, बहुत कुछ। ओके दोस्तों, पोस्ट स्टोरीज comment. ओके दोस्तों, अब लाइक वगैरह आते हैं आपके तो आप उन्हें ऑफ़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, परमानेंटली ऑफ़ करना चाहते हैं तो उन्हें ऑफ़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं जो लाइक comment आप पे थोड़े बहुत आते हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको पता चला करे तो एवरीवन कर सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि from the people I follow, जिनको मैं फॉलो करता हूँ उन्हीं से आए, तो बीच वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी तरीके से like comment and photo of you पे का भी आप सेटिंग कर सकते हैं, फोटो ऑफ यू का भी कर सकते हैं और comment का भी सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। इनकेस अगर आप ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ इंडिविजुअली आप पर्टिकुलरली आप इन्हें ऑफ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, additional option in system setting जिसके बारे में बता रहा था, दूसरी चीज़ यहाँ पे जाके वेरी करती है। ओके दोस्तों, एक ऑप्शन मिलेगा आपको फ़ोन सेटिंग में, वहाँ से जाके आप इसे ऑफ या ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे आप फॉलोइंग और फॉलोअर की अगर करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। Follow request, accepted follow request जिनको आपने भेजी है वो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हैं तब आनी चाहिए। फ्रेंड्स ऑन इंस्टाग्राम यानी कि कोई आपका फ्रेंड बनता है उसकी आए या नहीं आए तो वो भी आप पे डिपेंड करता है। मेंशन इन बायो, कोई अगर बायो में मेंशन करता है तो वो सेटिंग आप चेंज कर सकते हैं। और दूस सबसे लास्ट में वही सिस्टम सेटिंग आपको गिवन है। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं दोस्तों। इसके अलावा डायरेक्ट मैसेज का भी सेम ही से आपका है। आप क्या कर सकते हैं, किसी का मैसेज आता है तो ऑफ या ऑन रहना चाहिए कि नहीं, ग्रुप रिक्वेस्ट ऑन या ऑफ रहनी चाहिए कि नहीं, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इंस्टाग्राम और लाइव आई जी टी वी इन सबसे भी आप नोटिफिकेशन मेंटेन कर सकते हैं। बैक आ जाते हैं दोस्तों। प्राइवेसी के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, हो सकता है आपने वीडियो ना देखी हो तो उसे भी देख लीजिएगा। ओके दोस्तों, दोस्तों एक चीज़ आती है सिक्योरिटी। ओके दोस्तों, सिक्योरिटी में जाके आप क्या कर सकते हैं, अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, लॉगिन एक्टिविटी देख सकते हैं कि आप लॉगिन कब कहाँ किस अकाउंट से किया था। ओके दोस्तों, एक चीज़ आती है लॉगिन इन्फॉर्मेशन। अगर आप सेव करते हैं लॉगिन इन्फॉर्मेशन तो तीसरे ऑप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, ये चीज़ वो होती है जैसे कि आप अपने इंस्टाग्राम को सिक्योर करना चाहते हैं, आपके मोबाइल पे पासवर्ड लगाया, आप इंस्टाग्राम पे भी पासवर्ड लगाना चाहते हैं, तो वो होगी टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन। ओके दोस्तों, जिसे आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अगर आप दोस्तों अपने एक्सेस डाटा को विजिट करना चाहते हैं तो एक्सेस डाटा पे क्लिक कीजिएगा और विजिट कर सकते हैं अपने डेटा को। ओके दोस्तों, डाउनलोड डेटा, डेटा को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इजीली यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, सर्च हिस्ट्री एक और ऐसा ऑप्शन है जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त ने, आपकी गर्लफ्रेंड ने जो भी है सर्च हिस्ट्री अगर कुछ भी सर्च किया तो आप जानना चाहें तो वो आप यहाँ पे जाके जान सकते हैं। ओके दोस्तों, उनके अकाउंट पे जानना होगा आपको, जो कि बहुत ही amazing है। ओके दोस्तों, अकाउंट में जाके भी आपको बहुत कुछ देखने को मिल जाता है। अकाउंट में जाइएगा आप, अकाउंट में जाके योर एक्टिविटी, योर एक्टिविटी एक ऐसी चीज़ है दोस्तों, आपने इंस्टाग्राम पे जो भी फीड्स चेक वगैरह किए हैं, लाइक वगैरह किए हैं, comment वगैरह किए हैं, योर एक्टिविटी में जाके आप इजीली देख सकते हैं। रिमाइंडर लगा सकते हैं यहाँ पे। ओके दोस्तों, कि डेली आप कितना इसे यूज़ करते हैं। नोटिफिकेशन सेटिंग भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं आप। ओके दोस्तों, जो कि बहुत ही amazing है। ओके दोस्तों, क्लोज फ्रेंड, अगर आप चाहते हैं कि कुछ लोगों को अपने क्लोज फ्रेंड में ऐड करना है तो क्लोज फ्रेंड में जाके आप इसे ऐड कर सकते हैं। लैंग्वेज का मतलब आप समझ ही गए हैं कौन सी लैंग्वेज, क्या लैंग्वेज, वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कॉन्टैक्ट अगर सिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट सिंक का ऑप्शन आपको गिवन है, जो आप इजीली यहाँ से कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कुछ है यहाँ पे जो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जिनके बारे में मैंने आपको बताया। पोस्ट यू हैव लाइक्ड, जिन पोस्ट को आप लाइक करेंगे वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी दोस्तों इस तरीके से। ओके दोस्तों, स्क्रॉल कीजिएगा और सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। ओके दोस्तों, बहुत ही अच्छी वीडियो है ये। ओके दोस्तों, अगर आपने अब तक ये वीडियो देखी है तो आपको काफ़ी कुछ अच्छा लगा होगा। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। ओके दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing वीडियोस के साथ, टेक्निक के साथ और ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।